मौत होने के 10 दिन बाद महिला ने दिया बच्चे को जन्म। पूरी सच्चाई जानकर लाखों लोग हैरान है। हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस आर्टिकल में हम आपको एक ऐसी घटना के बारे में बताने जा रहे हैं जहां एक मृत महिला ने 10 दिनों के बाद बच्चे को जन्म दिया। दोस्तों, आप सभी से विनती है, प्लीज जानकारी को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। इस दुनिया में तरह तरह की अजीबोगरीब घटनाएं होती रहती हैं जिसके बारे में जानकर लोग विश्वास भी नहीं कर पाते हैं। कुछ ऐसी ही घटना के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं जिसके बारे में जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। यह घटना साउथ अफ्रीका के मथियासी गांव की है, जहां पर एक गर्भवती महिला की मौत होने के 10 दिन बाद उस महिला ने बच्चे को जन्म दिया। जी हां दोस्तों, इस गांव में एक गर्भवती महिला की मौत हो गई और मौत के 10 दिन बाद तक उस महिला के पार्थिव शरीर को अस्पताल में रखा गया। 10 दिनों के बाद पार्थिव शरीर को ताबूत के साथ परिवार वालों को सौंप दिया गया। परिवार वाले जब ताबूत को लेकर घर पर आए और उन्होंने जब ताबूत को खोलकर देखा तो सभी हैरान रह गए। जब उन्होंने टावर को खोलकर देखा तो उस महिला ने बच्चे को जन्म दिया था, लेकिन बच्ची की मौत हो चुकी थी। सभी देखकर आश्चर्यचकित रह गए कि मृत्यु हो जाने के बावजूद भी कोई महिला बच्चे को जन्म कैसे दे सकती है। परिवार वालों ने मां और बच्चे दोनों के शव को दफना दिया। परिवार वालों का दुख और भी ज्यादा बढ़ गया क्योंकि महिला के साथ साथ बच्चे की भी मृत्यु हो चुकी थी। इस बात की जानकारी पूरे गांव में बहुत ही तेजी से फैल गई और इस बात पर डॉक्टर ने एक रिसर्च किया और इसका कारण पता किया। रिसर्च होने के बाद यह बात सामने आई कि जिस समय महिला की मृत्यु हुई थी उस समय वह महिला 9 महीने की गर्भवती थी। पार्थिव शरीर को जब 10 दिनों तक अस्पताल में रखा गया था तो उस समय पार्थिव शरीर तय तापमान में सुरक्षित रखा गया था। मृत शरीर में सारी क्रियाएं बंद हो जाती है, जिसके कारण शरीर के भीतर बहुत तरह की गैस बनने लगती है। ज्यादा गैस बनने की वजह से पेट फूलने लगा और बच्चा बाहर आ गया। लेकिन इस बात की पुष्टि नहीं हो पाई कि जिस समय बच्चे का जन्म हुआ था तो वह जिंदा था या मृत था। दोस्तों को इस घटना के बारे में आपकी क्या राय है, प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप हर दिन ऐसे ही जानकारियों को पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय माता दी।